आगे हम व्हीकल में स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है जो सॉलिड व्हीकल्स हैं। सॉलिड व्हीकल में जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो व्हीकल होता है जिसका नाम होता है Sugar of Milk, हम वो स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। पूरी आपकी homeopathic लाइफ में या homeopathic प्रैक्टिस में या क्लिनिकल लाइफ में Sugar of Milk जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट व्हीकल है जिसका यूज़ आप करेंगे अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में। तो इसके बारे में आपको कंप्लीट कॉन्सेप्ट आना चाहिए, कंप्लीट नॉलेज होना चाहिए। तो हम लोग जो देख रहे हैं Sugar of Milk solid vehicle का जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल है, या फर्स्ट हम जो देख रहे हैं सॉलिड व्हीकल जिसका नाम है Sugar of Milk, ठीक। Sugar of Milk में पहले हम देखते हैं general characteristics, general characteristics of Sugar of Milk. Sugar of Milk के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, ठीक है ना। Sugar of Milk का एक और नाम होता है सैक्रम लैक्टीज। सैक्रम लैक्टीज इसका एक और नाम होता है, या हम इसे शॉर्ट में बोलते हैं सेकलैक। शॉर्ट में क्या बोलते हैं? सेकलैक। और सेकलैक का फुल फॉर्म क्या है? सैक्रम, सैक्रम लैक्टीज, ठीक है ना। इसका एक और नाम होता है लैक्टोज, ठीक है। तो आप Sugar of Milk बोल दो, सैक्रम लैक्टीज बोल दो, सेकलैक बोल दो, लैक्टोज बोल दो, सब एक ही मतलब होता है, ठीक है ना। Sugar of Milk, saccharum lactis, secalac and lactose, ठीक। जो सैक्रम है इसका मतलब होता है शुगर और लैक्टीज का मतलब होता है मिल्क, ठीक। आगे देखते हैं प्रिपेयर्ड फ्रॉम गोट्स मिल्क, बकरी के दूध से, ठीक है ना, गोट्स मिल्क से बनाया जाता है, ठीक है ना। तो जो भी अपना Sugar of Milk है वो कैसे बनता है? गोट्स मिल्क से बनता है या आ, उसका यूज़ करके बनाते हैं, या बकरी के दूध का यूज़ करके इसे बनाया जाता है। कैसे? Sugar of Milk को बनाया जाता है, सैक्रम लैक्टीज को बनाया जाता है, सेकलैक को बनाया जाता है, और उसमें क्या होता है, या हम उसे क्या बोलेंगे, लैक्टोज भी बोलते हैं। आगे देखते हैं केमिकली कैसा होता है डाइसैकेराइड। आप सभी को पता होना चाहिए लैक्टोज जो है एक डाइसैकेराइड होता है। सैकेराइड मतलब होता है कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं? मोनोसैकेराइड होते हैं, डाइसैकेराइड होते हैं, ओलिगोसैकेराइड होते हैं एंड पॉलीसैकेराइड होते हैं। इतनी वैरायटी के होते हैं। लेकिन जो Sugar of Milk है वो कौन सा वैरायटी का होता है? डाइसैकेराइड होता है। डाइसैकेराइड है क्योंकि वो लैक्टोज है। लैक्टोज क्या होता है? डाइसैकेराइड होता है। मतलब डाइसैकेराइड वो मॉलिक्यूल होता है जिसमें दो मोनोसैकेराइड्स होते हैं। जब दो मोनोसैकेराइड्स आपस में मिलते हैं जब दो मोनोसैकेराइड्स आपस में मिलते हैं तो नया जो मॉलिक्यूल फॉर्म होता है हम उसे बोलते हैं डाइसैकेराइड, ठीक है ना। तो जो Sugar of Milk है उसमें कौन सा है, उसमें कौन प्रेजेंट है, लैक्टोज प्रेजेंट है। लैक्टोज दैट मीन्स क्या है, वो डाइसैकेराइड है। अब ये डाइसैकेराइड है मतलब ये दो मोनोसैकेराइड्स का बना होगा। तो जो Sugar of Milk है, लैक्टोज है, डाइसैकेराइड है, मतलब वो दो मोनोसैकेराइड का बना है। पहला क्या है, बीटा गैलेक्टोज का, और एक बना है लीवोग्लूकोज। बीटा गैलेक्टोज ये एक मोनोसैकेराइड है और लीवोग्लूकोज ये एक मोनोसैकेराइड है, मतलब गैलेक्टोज एक मोनोसैकेराइड और ग्लूकोज एक मोनोसैकेराइड, ये दोनों मिल गए तो क्या बन गया आपको डाइसैकेराइड, और वो कौन सा है, लैक्टोज। तो Sugar of Milk goat milk से बना है, उसमें क्या है, लैक्टोज प्रेजेंट है। लैक्टोज क्या कौन सा होता है, डाइसैकेराइड होता है, तो मतलब दो मोनोसैकेराइड तो प्रेजेंट होंगे। तो उसमें कौन से दो मोनोसैकेराइड होते हैं, गैलेक्टोज होता है एंड कौन होता है, ग्लूकोज होता है। लेकिन जो गैलेक्टोज है वो भी किस फॉर्म में होता है, बीटा गैलेक्टोज। उसकी जो पोजीशन है, स्ट्रक्चर की जो पोजीशन है वो कैसी है, बीटा गैलेक्टोज, और ग्लूकोज कैसा है, लीवोग्लूकोज। यदि आप गैलेक्टोज बोल दोगे तो गलत हो जाएगा, आपको बोलना पड़ेगा बीटा गैलेक्टोज। बीटा गैलेक्टोज का एक मॉलिक्यूल। यदि आप अकेले ग्लूकोज बोल दोगे तो गलत हो जाएगा, आपको बोलना है लीवो ग्लूकोज। तो एग्जैक्टली Sugar of Milk में क्या है, beta galactose and levo glucose present होते हैं, दोनों आपस में जुड़ते हैं, वो क्या बनाते हैं, लैक्टोज, ठीक है ना। ये हम ये बोलेंगे जो Sugar of Milk है जिसमें लैक्टोज है, जब हम उसे तोड़ते हैं तो उससे दो मॉलिक्यूल, दो मोनोसैकेराइड्स हमें मिलेंगे, एक मिलेगा बीटा गैलेक्टोज और एक मिलेगा लीवो ग्लूकोज, ठीक है ना। तो वन यूनिट किसकी है, beta galactose, and one unit किसकी है, लीवो ग्लूकोज, जो फाइनली फॉर्म करता है क्या, सैकलेक, saccharum lacti, lactose, Sugar of Milk, ठीक है ना। तो ये आपको गवर्नमेंट जॉब में क्वेश्चन आ सकते हैं इसमें से, ठीक है, लेकिन एग्जाम में भी आपको ऐसे ही लिखना है स्टेप बाय स्टेप। आगे देखते हैं, इसका जो केमिकल फार्मूला होता है C twelve H twenty two O eleven H two O, C twelve H twenty two O eleven H two O, ठीक है ना। आगे देखेंगे जो Sugar of Milk या सेकलेक होता है वो कैसा होता है, हार्ड होता है, crystalline milk white in colour, कैसा होता है, हार्ड होता है, crystalline milk white in colour, crystalline milk white in colour होता है। सैंडी फीलिंग ऑन टच, जब उसे आप क्या करोगे, टच करोगे तो कैसा होगा, सैंडी फीलिंग, हल्का सा, हम्म, सैंडी मतलब रेत, जो एकदम बारीक रेत होती है उस लाइक आपको फीलिंग होगा, ठीक है ना। सॉल्युबल इन वाटर, पानी में क्या होता है, वो घुलनशील होता है। इनसॉल्युबल इन अल्कोहल, अल्कोहल में क्या होता है, वो अघुलनशील होता है। ऑप्टिकल रोटेशन, ऑप्टिकल रोटेशन जो होता है 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्लस 55.3 होता है। यदि हम बोलेंगे Sugar of Milk का optical rotation, Sugar of Milk का ऑप्टिकल रोटेशन का, का मिलता हमको 20 डिग्री पे हम देखेंगे तो प्लस 55.3 मिलता है। और ये जो ऑप्टिकल रोटेशन है वो कैसा होता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है। कैसा होता है, डेक्स्ट्रो, डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, प्लस fifty fifty five point three at twenty degree centigrade पे मिलता है हमको, ठीक है ना। आगे बात करते हैं मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है, थ्री सिक्सटी पॉइंट थ्री, तीन सौ साठ दशमलव तीन, थ्री सिक्सटी पॉइंट थ्री इसका मॉलिक्यूलर वेट होता है। And produce by water crystallization, produce by water crystallization at 150 degree centigrade या 302 Fahrenheit. Preparation of sugar of milk, sugar of milk saccharum lactis सेकलैक को बनाने की प्रोसेस, कैसे हम उसको प्रिपेयर करते हैं, कैसे हम उसको बनाते हैं। सभी को पता है कि इसको बनाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, गोट मिल्क यूज़ करते हैं, ठीक है ना। तो for preparation of sugar of milk, sugar of milk used क्या करेंगे, गोट मिल्क का यूज़ करते हैं, ठीक है ना। तो क्या करेंगे हम लोग, गोट मिल्क लेंगे। जो हम मिल्क लेते हैं, गोट मिल्क लेते हैं, उस मिल्क का कंपोजिशन क्या होता है। जब हम वो दूध लेंगे तो उस दूध में क्या होता है, <clears throat> प्रो-, प्रोटीन्स होते हैं। उस दूध में क्या होता है, फैट होता है। उस दूध में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, मिनरल्स होता है, सॉल्ट्स होते हैं एंड क्या होता है, वाटर होता है। उसमें जो प्रोटीन होता है, ये प्रोटीन कौन से, तीन टाइप के प्रोटीन होते हैं। जो गोट मिल्क होता है उसमें तीन टाइप का प्रोटीन होता है, lacto albumin, lactoglobulin and caseinogen. Caseinogen तीन टाइप के, three specific type of proteins होते हैं, लैक्टो एल्ब्यूमिन, लैक्टोग्लोब्यूलिन एंड कैसिनोजन, ये तीन प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं। फैट तो फैट होता है। कार्बोहाइड्रेट में कौन सा है, इसमें लैक्टोज है। लैक्टोज क्या है, कार्बोहाइड्रेट है, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, सैकराइड्स बोलते हैं, ठीक है ना, ठीक है। तो ये कौन सा सैकराइड है, डाइसैकराइड है। तो कार्बोहाइड्रेट क्या है, लैक्टोज है एक्चुअली में। मिनरल्स हैं, सॉल्ट एंड वाटर इसमें होते हैं, ठीक है ना। तो जो हमने गोट मिल्क लिया है उसमें पांच इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हैं। जैसे हम मिल्क लेते हैं, मिल्क लेने के बाद उसे उसकी स्किमिंग, of goat milk by centrifugal separation. एक सेंट्रीफ्यूगल मशीन है, उस मशीन के द्वारा उसे स्किम्ड मिल्क में कन्वर्ट करते हैं। स्किम्ड मिल्क वो क्या होता है? स्किम्ड मिल्क वो होता है जिसमें सिर्फ फैट को निकाल दिया जाए। ऐसा दूध, ऐसा दूध जिसमें पांच कंपोनेंट हैं उसमें से इस फैट को निकाल दिया जाए, तो जैसे ही हम क्या बोलेंगे, स्किम्ड मिल्क है, दैट मीन्स क्या है, ऐसा दूध जिसमें से क्या कर दिया गया है, फैट को निकाल दिया गया है। तो हमने जो गोट मिल्क लिया था उस गोट मिल्क में क्या करेंगे, सेंट्रीफ्यूगल सेपरेशन मशीन का यूज़ करके उसमें स्कीमिंग की प्रोसेस करके मतलब फैट को रिमूव कर देते हैं। क्या करते हैं, सबसे पहले फैट को रिमूव करते हैं। तो जैसे ही हमने गोट मिल्क लिया और उसे सेंट्रीफ्यूगल सेपरेशन मशीन पे अप्लाई करके उसमें स्कीमिंग की प्रोसेस करके, स्कीमिंग की प्रोसेस मतलब क्या हो गया, उसमें से फैट को रिमूव करने की जो प्रोसेस है, तो उससे फैट को रिमूव करते हैं। और रिमूव करने के बाद जो दूध मिलता है वो क्या होगा, स्किम्ड मिल्क होगा। और उसमें क्या होगा, फैट एब्सेंट होगा, लेकिन उसमें कौन प्रेजेंट होगा, प्रोटीन प्रेजेंट होगा, कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होगा, मतलब कौन, लैक्टोज प्रेजेंट होगा, मिनरल्स प्रेजेंट होंगे, सॉल्ट्स प्रेजेंट होंगे एंड वाटर प्रेजेंट होगा। तो सबसे पहले हमने क्या करा, फैट को रिमूव कर दिया सेंट्रीफ्यूगल सेपरेशन मशीन का यूज़ करके, जिसमें कौन सी प्रोसेस हुई, स्किमिंग की प्रोसेस हुई, जिससे क्या कन्वर्ट हुआ, स्किम्ड मिल्क बना। स्किम्ड मिल्क मतलब fatless protein, fatless milk, मतलब उसमें फैट एब्सेंट होता है, उसमें कौन प्रेजेंट होगा, protein, carbohydrate, mineral, salt and water, ठीक है ना। तो पहले हमने फैट निकाल लिया, उसके बाद चार पाँच सॉरी पाँच कंपोनेंट हमको मिलेंगे। उसके बाद क्या होता है, ये ये वाला जो कंटेंट वाला जो मिल्क है, ये स्किम्ड मिल्क है, इस मिल्क में क्या मिलाते हैं, डाइल्यूट एच सी एल। क्या मिलाते हैं इसमें, डाइल्यूट एच सी एल मिलाते हैं। जैसे इसमें डाइल्यूट एच सी एल मिलाते हैं, वो which is responsible for separation of solid material या सॉलिड पोर्शन। जैसे ही उस स्किम्ड मिल्क में जिसमें फैट नहीं है, उस मिल्क में आप क्या मिलाओगे, H C L, dilute H C L, concentrated नहीं, डाइल्यूट एच सी एल जैसे मिलाएंगे तो जैसे ही डाइल्यूट एच सी एल उस मिल्क में जाता है, उस मिल्क में जाएगा तो इस मिल्क में प्रेजेंट जो सॉलिड पोर्शन होता है उस वो क्या हो जाता है, रिमूव हो जाता है या वो क्या हो जाता है, सेपरेट हो जाता है। तो इस स्किम्ड मिल्क में जितने भी सॉलिड मटेरियल है वो कैसे हो जाएंगे, सेपरेट हो जाएंगे। किस कारण से, डाइल्यूट एच सी एल के कारण से। तो जो ये स्किम्ड मिल्क था जिसमें protein, carbohydrate, mineral, salt और वाटर था, इन पांचों में सॉलिड मटेरियल कौन सा होता है आपका, सॉलिड मटेरियल होता है protein, salt and mineral. Protein, हो गया, मिनरल्स हो गया एंड सॉल्ट। ये जो तीन कंटेंट हैं ये क्या कहलाते हैं, सॉलिड पोर्शन कहलाते हैं। और ये क्या हो जाता है, उस मिल्क से सेपरेट हो जाता है, अलग से सेपरेट हो जाएगा ड्यू टू डाइल्यूट HCl। और जो लिक्विड पोर्शन होता है वो कौन सा होता है, कार्बोहाइड्रेट, दैट मीन्स क्या है, लैक्टोज एंड वाटर, ठीक है ना। तो रिमूव करते हैं सॉलिड पोर्शन को फ्रॉम, फ्रॉम मिल्क, किसकी हेल्प से, डाइल्यूट HCl की हेल्प से, ठीक है ना। जैसे डाइल्यूट HCl डालेंगे तो वो स्किम्ड मिल्क से प्रोटीन, सॉल्ट और मिनरल क्या हो जाएंगे, सब अलग प्रेसिपिटेट हो जाएंगे। एंड जो लिक्विड पोर्शन होगा जिसमें कार्बोहाइड्रेट मीन्स लैक्टोज और वाटर प्रेजेंट होगा। उसके बाद क्या करते हैं, हम इसे फिल्टर कर लेते हैं, ठीक है ना। फिल्टर करेंगे तो जो लिक्विड वाला पोर्शन है वो फिल्टर होके नीचे चले जाएगा और ऊपर सॉलिड मटेरियल बच जाएगा। सॉलिड मटेरियल में क्या बच जाएगा, प्रोटीन, सॉल्ट एंड मिनरल। और जो फिल्टर वाला मटेरियल है उसमें क्या बचेगा, मुझे क्या मिलेगा, उसमें लिक्विड पोर्शन मिलेगा। एग्जैक्टली उसमें क्या होगा, आपका कार्बोहाइड्रेट होगा एंड क्या होगा उसमें, वाटर होगा, ठीक है ना। तो पहले हमने किसको रिमूव किया, फैट को रिमूव किया, ठीक है ना, स्किमिंग की प्रोसेस करके, सेंट्रीफ्यूगल सेपरेशन मशीन का यूज़ करके। सेकंड हमने क्या किया, प्रोटीन, मिनरल्स एंड सॉल्ट को डिफ-, को रिमूव किया, किसकी हेल्प से, डाइल्यूट HCl की हेल्प से। और फाइनली हमको क्या मिलता है फिर, लिक्विड वाला जो पोर्शन है जिसे में क्या है, लैक्टोज है, मीन्स कार्बोहाइड्रेट है, डाइसेकेराइड है एंड प्लस में क्या मिलता है, वाटर, ठीक है ना। तो फाइनल जो हमें लिक्विड मिला है उसमें कार्बोहाइड्रेट और क्या है, वाटर है, जिसे हम क्या बोलेंगे, लिक्विड पोर्शन ऑफ या लिक्विड पार्ट ऑफ मिल्क बोलेंगे। लिक्विड पोर्शन है, जो लिक्विड पोर्शन है जो हमें मिला है जिसमें कार्बोहाइड्रेट है, एग्जैक्टली इसमें क्या है, लैक्टोज है, ठीक है ना, जिसे हम बोलते हैं, और प्लस में क्या है, वाटर है, ठीक है। तो इस लिक्विड पोर्शन को फिल्ट्रेट पोर्शन भी बोलते हैं या वे भी बोलते हैं, वे, वे या लिक्विड पोर्शन या फिल्ट्रेट पोर्शन भी हम इसे बोलते हैं, ठीक है ना। तो जो लिक्विड पोर्शन हमको मिला है उस लिक्विड पोर्शन में हम क्या मिलाएंगे, प्यूरिफाइड वाटर। क्या मिलाएंगे, प्यूरिफाइड वाटर मिलाएंगे और देन फिल्टर करेंगे चारकोल बेड। चारकोल से बना हुआ एक फ़िल्टर होता है या चारकोल से बना हुआ एक फ़िल्टर है, उस फिल्टर में से हम क्या करेंगे, इसे फ़िल्टर करेंगे। जो लिक्विड पोर्शन हमें मिला है उस लिक्विड पोर्शन में मैंने क्या मिलाया, प्यूरिफाइड वाटर मिलाया, और उस प्यूरिफाइड वाटर वाला जो मिक्सचर है उसे फाइनली हम किस में फ़िल्टर करेंगे, चारकोल बेड से मिक्स, अ, फिल्टर करेंगे, ठीक है ना। और हमें फाइनली क्या मिलेगा, क्लीन सोल्यूशन मिलेगा, वे का क्लीन सोल्यूशन क्या मिलेगा, वे का या क्लीन सोल्यूशन क्या मिलेगा, लिक्विड पोर्शन का, ठीक है। और देन इसे क्या करेंगे हम लोग, बॉईल करेंगे डायरेक्ट हीट पे। जो हमको वे मिला है या जो लिक्विड पोर्शन मिला है फिल्टर होने के बाद, चारकोल बेड से फिल्टर होने के बाद उसे हम क्या करेंगे, डायरेक्टली हीट करेंगे, ठीक है, बॉईल करेंगे हीट से, डायरेक्ट हीट से बॉईल करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, सेमी सॉलिड पार्ट। क्या मिलेगा मुझे, सेमी सॉलिड पार्ट मिलेगा। और यही जो प्रोसेस है, प्यूरिफाइड वाटर मिलाना, प्यूरिफाइड वाटर मिलाना, फिर चारकोल बेड से फिल्टर करना और फिर उस लिक्विड को डायरेक्ट हीट करना, ये वाली प्रोसेस बार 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 करते हैं, ठीक है ना। तीन से चार बार इस प्रोसेस को रिपीट करते हैं, बार बार प्यूरिफाइड वाटर को मिलाते हैं, फिर फिल्टर करते हैं, फिर हीट करते हैं, फिर प्यूरिफाइड से फिर क्या मिला हमें, सेमी सॉलिड मटेरियल मिल गया। उस सेमी सॉलिड मटेरियल में फिर हमने क्या मिलाया, प्यूरिफाइड वाटर मिलाया, फिर उसे क्या कर दिया हमने, फिर उसको अगेन क्या किया हमने, डायरेक्ट हीट किया। और ये प्रोसेस हम क्या करेंगे, करते जाते हैं, लगातार इस प्रोसेस को करते हैं और तीन से चार बार इस प्रोसेस को रिपीट करते हैं, ठीक है ना। और रिपीट करने के बाद हमको फाइनली क्या मिल जाएगा, सेमी सॉलिड लैक्टोज मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा हमको फाइनली, सेमी सॉलिड लैक्टोज मिल जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ यहाँ से हम फिर रिपीट करते हैं, यहाँ तक अगेन फिर रिपीट करेंगे हम लोग, यहाँ तक फिर हम लोग रिपीट करते हैं। हमने क्या लिया, गोट मिल्क लिया, गोट मिल्क लिया, उस गोट मिल्क में क्या था, प्रोटीन था, उसमें क्या था, फैट था, उसमें क्या था, कार्बोहाइड्रेट था। कौन सा कार्बोहाइड्रेट, लैक्टोज कार्बोहाइड्रेट था, वो आपको इंपॉर्टेंट याद होना चाहिए। मिनरल था, सॉल्ट था एंड वाटर था। उस मिल्क को हम लेते हैं और उससे क्या करते हैं, स्किम्ड मिल्क में कन्वर्ट करते हैं। कैसे करते हैं, उसमें से फैट को रिमूव करते हैं। फैट को रिमूव करने के लिए हमने क्या यूज़ किया, आपका सेंट्रीफ्यूगल सेपरेशन मशीन यूज़ किया। जो हमें फैट रिमूव्ड मिल्क मिला, इसे हम स्किम्ड मिल्क बोलते हैं। उसमें अब प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, मिनरल है, सॉल्ट है एंड वाटर है, ठीक है ना। ये इसे अब इस मिल्क में, स्किम्ड मिल्क में हम अब क्या मिलाते हैं, एच सी एल मिलाते हैं। कौन सा H C L, dilute H C L मिलाते हैं। जैसे ही डाइल्यूट एच सी एल इसमें हम मिलाएंगे तो ये डाइल्यूट एच सी एल क्या करेगा, उस स्किम्ड मिल्क में प्रेजेंट जो सॉलिड पोर्शन होगा उसे सेपरेट कर देगा। और सॉलिड पोर्शन कौन सा होता है, इसमें प्रोटीन होता है, मिनरल होता है एंड सॉल्ट। इन तीनों क्या कर देगा, वो अलग कर देगा, ठीक है ना, सेपरेट प्रेसिपिटेट कर देगा। तो जैसे ही आप डाइल्यूट एच सी एल डालते हैं तो उस मिल्क में से ये सॉलिड तीन पोर्शन रिमूव हो जाते हैं या कैसे हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं। उसके बाद इस लिक्विड को हम फिल्टर करेंगे तो फिल्टर करने पे क्या होगा, ऊपर जो फिल्टर के ऊपर क्या होगा, सॉलिड पोर्शन रुक जाएगा, प्रोटीन मिनरल एंड सॉल्ट रुक जाएगा, और जो फिल्टर होने का जो नीचे मिलेगा हमें फिल्ट्रेट पोर्शन मिलेगा, जिसे हम वे बोलते हैं, लिक्विड पोर्शन बोलते हैं, उसमें क्या होगा, लैक्टोज होगा एंड वाटर होगा। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अब जो लिक्विड वाला पार्ट है जिसे हम वे बोलते हैं या फिल्ट्रेट पोर्शन बोलते हैं, इस पोर्शन में ये हमको मिल गया है, ठीक है, इसमें लैक्टोज है और इसमें क्या है, पानी है। इसके बाद इस लिक्विड में जो हमको लिक्विड पोर्शन मिला है, इस पोर्शन में हम लोग क्या ऐड करते हैं, प्यूरीफाइड वाटर। हम क्या ऐड करेंगे इसमें, प्यूरीफाइड वाटर ऐड करते हैं। प्यूरीफाइड वाटर ऐड करने के बाद इस पूरे लिक्विड को, इस मिक्सचर को हम क्या करेंगे, चारकोल बेड से क्या करेंगे, फिल्टर करेंगे। चारकोल बेड से फिल्टर करने के बाद हमको जो फाइनल जो लिक्विड मिलेगा एकदम नीट एंड क्लीन लिक्विड मिलता है। इस नीट एंड क्लीन लिक्विड को हम क्या करेंगे, डायरेक्टली क्या करेंगे, इसे हीट करेंगे और हीट करने के बाद ये काय में कन्वर्ट हो जाएगा, सेमी सॉलिड पार्ट में या सेमी सॉलिड लाइक मटेरियल में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो जो ये सेमी सॉलिड मटेरियल कन्वर्ट हुआ है, इसमें अगेन प्यूरीफाइड वाटर मिलाते हैं और फिर हीट करते हैं। ये जो प्रोसेस है, ये वाली जो प्रोसेस है, प्यूरीफाइड वाटर मिलाना है फिर हीट करना है, ये जो प्रोसेस है दो से तीन बार, दो से तीन बार या तीन से चार बार, सॉरी तीन से चार बार हम लोग क्या करेंगे, इसे रिपीट करेंगे और फाइनली हमें क्या मिलेगा, सेमी सॉलिड पोर्शन मिलेगा, सेमी सॉलिड लैक्टोज पोर्शन मिलेगा, जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट रखता है, ठीक है ना। तो फाइनली हमें क्या मिलेगा, सेमी सॉलिड लैक्टोज पोर्शन मिलता है, ठीक है ना। ऐड, अब इस सेमी सॉलिड लैक्टोज पोर्शन हम क्या ऐड करेंगे, स्ट्रॉन्ग अल्कोहल। क्या ऐड करते हैं उसमें, स्ट्रॉन्ग अल्कोहल ऐड करते हैं और उसके बाद उसमें ऐड करते हैं प्यूरीफाइड वाटर। तो जो सेमी सॉलिड लैक्टोज मिला है उसमें मैंने किसको ऐड किया, स्ट्रॉन्ग अल्कोहल को, और स्ट्रॉन्ग अल्कोहल में किसे ऐड किया, प्यूरीफाइड वाटर को ऐड किया। एंड इसे फिर हम बॉईल करते हैं, कैसे, डायरेक्ट हीट में फिर क्या करते हैं, इसे बॉईल करते हैं। डायरेक्ट हीट में हम इसे बॉईल करेंगे, उसके बाद इसे इनडायरेक्ट हीट देंगे विथ वाटर बाथ, ठीक है ना। पहले हमने क्या दिया, डायरेक्ट हीट दिया, फिर हम क्या देंगे, इनडायरेक्ट हीट देंगे, किसके थ्रू, वाटर बाथ के थ्रू। एंड फाइनली हमें क्या मिलेगा, क्रिस्टल लैक्टोज मिलेगा। फाइनली हमें क्या मिलेगा, क्रिस्टल लैक्टोज हमको मिलता है। यही क्रिस्टल लैक्टोज जो है फाइनली क्या होता है, यूज होता है formation of sugar of milk, ठीक है ना। तो ये पूरी प्रोसेस है, कंप्लीट प्रोसेस है किसकी, preparation of sugar of milk. एक बार शॉर्ट में रिपीट करते हैं। हमने गोट मिल्क लिया, उस गोट मिल्क को क्या किया, फैट रिमूव किया, ठीक है ना। फैट रिमूव करने के हमने इसमें से क्या किया, सॉलिड पोर्शन, प्रोटीन, सॉल्ट और मिनरल को रिमूव किया H C L, dilute H C L की हेल्प से। फिर हमें क्या मिला, लिक्विड पोर्शन मिला। लिक्विड पोर्शन में क्या था, लैक्टोज था, मीन्स कार्बोहाइड्रेट वाटर था। उस लिक्विड मटेरियल जो है, लिक्विड पोर्शन में हमने क्या मिला, प्यूरीफाइड वाटर मिलाया, उसे चारकोल से फिल्टर किया, चारकोल बेड से फिल्टर किया। फिल्टर करने के बाद जो लिक्विड मिला वो क्लीन लिक्विड मिला और हमने उसे क्या किया, बॉईल किया। बॉईल करने के बाद काय में कन्वर्ट कर दिया, सेमी सॉलिड पार्ट में कन्वर्ट की कर दिया। और ये प्रोसेस तीन से चार बार रिपीट की और फाइनली हमको क्या मिल गया, सेमी सॉलिड लैक्टोज मिल गया। ये जो सेमी सॉलिड लैक्टोज है इसमें अगेन हम क्या मिलाएंगे, स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग अल्कोहल मिलाते हैं, प्लस इसमें हम लोग मिलाते हैं स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग अल्कोहल के साथ हम मिलाएंगे प्यूरीफाइड वाटर मिलाएंगे। और उसके बाद फिर से हम क्या करेंगे, फिर अगेन क्या करते हैं, डायरेक्ट हीट में इसे बॉईल करेंगे, उसके बाद इनडायरेक्ट हीट में बॉईल करेंगे by water bath and finally हमें क्या मिल जाएगा, क्रिस्टल लैक्टोज मिल जाएगा, जो हमें बनाना था। क्रिस्टल लैक्टोज बोल दो या उसे क्या बोल दो आप, सैक्रम लैक्टी बोल दो, सेकलैक बोल दो, ठीक है ना। ये हमें फाइनली मिल जाता है। तो इस प्रकार से गोट मिल्क से crystal lactose, saccharum lacti, secalac, lactose हम मिल बनाया जाता है, ठीक है ना। तो ये फाइनल स्टेप्स हैं, ये आपको याद होनी चाहिए, ठीक, और एग्जाम में आती भी है। क्या मिल गया, क्रिस्टल लैक्टोज मिल गया। जो क्रिस्टल लैक्टोज है इसमें हम थोड़ा स्लाइट अल्कोहल ऐड करते हैं, ठीक है, और देन ड्राई करते हैं और फाइनली हमें क्या मिल जाता है, प्योर क्रिस्टल ऑफ लैक्टोज हमको मिल जाता है, ठीक है ना। इसके बाद हम इसे क्या करते हैं, ग्राइंडिंग की प्रोसेस मोटर एंड पिस्टल का यूज़ करके, मोटर एंड पिस्टल का यूज़ करके क्या करेंगे हम लोग, इसे ग्राइंडिंग की प्रोसेस करते हैं एंड फाइनली क्या करते हैं, इसका प्योर पाउडर फॉर्म कर लेते हैं और जो पाउडर हमको मिलता है हम उसे क्या बोलते हैं, Sugar of Milk. फाइनली में क्या मिल गया, Sugar of Milk मिल गया पाउडर फॉर्म में, ठीक है ना। तो ये फाइनल स्टेप हमें क्या मिल गया, Sugar of Milk में फॉर्म में फॉर्म में हमने बना लिया इसे। तो क्रिस्टल लैक्टोज अल्कोहल ऐड किए, ड्राई किए, प्योर क्रिस्टल लैक्टोज मिल गया, ग्राइंडिंग की प्रोसेस किए, पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट किए एंड देन पाउडर जो मिला हमें इसे क्या बोलेंगे, Sugar of Milk. तो ये कंप्लीट स्टेप्स यहाँ तक हैं। देखते हैं कमर्शियली जो लैक्टोज हम प्रोड्यूस करते हैं या बनाते हैं वो नॉट नॉट प्योर लैक्टोज, वो प्योर लैक्टोज नहीं होता है, ठीक है ना। उसमें कुछ इम्प्योरिटीज़ हो सकती हैं। ड्यू टू दिस रीज़न इस लैक्टोज से जो बनता है Sugar of Milk, उस Sugar of Milk को हमको क्या करना पड़ता है, प्यूरीफाई करना पड़ता है, या उसको हम क्या करते हैं, प्यूरिफिकेशन करते हैं। तो इसके प्यूरिफिकेशन को करने के लिए, उसमें से इम्प्योरिटी को रिलीज़ करने के लिए, रिमूव करने के लिए हमें जो प्यूरिफिकेशन की प्रोसेस करते हैं उसका नाम होता है steps process, steps steps process.
stapf's process जो है, स्टेप्स की जो प्रोसेस है उसको यूज़ करके हम लोग क्या करते हैं, जो कमर्शियली प्रोड्यूस लैक्टोज होता है उसमें जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं उन्हें रिमूव करते हैं, या कमर्शियली प्रोड्यूस जो लैक्टोज है उसे प्यूरीफाई करने के लिए कौन सी मेथड का यूज़ करते हैं, स्टेप्स प्रोसेस का यूज़ करते हैं। ये आपको आना चाहिए एग्जाम में, आती है एग्जाम में ये, ठीक है ना, स्टेप्स प्रोसेस। तो Sugar of Milk को प्यूरीफाई करने की प्रोसेस का नाम क्या है, स्टेप्स प्रोसेस है, जो मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूँ। ठीक, जो कमर्शियल लेवल पर लैक्टोज बनाया जाता है वो प्योर नहीं होता है, उसमें कुछ इम्प्योरिटीज़ होती हैं। उस इम्प्योरिटीज़ को रिलीज़ करने के लिए, रिमूव करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसे प्यूरीफाई करते हैं। तो नेक्स्ट हम देखेंगे purification process of sugar of milk. ये अपने आप में एक इंडिविजुअल क्वेश्चन है। तो Sugar of Milk के प्यूरिफिकेशन की जो प्रोसेस है, ठीक है ना, उस प्रोसेस का नाम क्या होता है, stapf's process. प्रोसेस का नाम क्या है, stapf's process, ठीक है ना। इस नाम से भी एग्जाम में आ सकता है। स्टेप्स प्रोसेस का प्रोसेस को लिखो या स्टेप्स प्रोसेस को लिखने के बारे में भी आ सकता है। यदि स्टेप्स प्रोसेस के बारे में लिखने आ रहा है, that means क्या बोल रहा है, purification of sugar of milk के बारे में बात कर रहा है, ठीक है ना। एग्जाम में आ गया sugar of milk, purification of sugar of milk, तब भी ये लिखना है, या स्टेप्स की जो प्रोसेस है वो आ गई आपको, तो तब भी आपको क्या है, यही लिखना है। तो इस स्टेप्स की प्रोसेस में हम लोग क्या करते हैं, 450 ग्राम क्रिस्टल लैक्टोज, 450 ग्राम क्या लेते हैं, क्रिस्टल लैक्टोज लेते हैं, और उसमें 2 लीटर क्या डालते हैं, प्यूरीफाइड वाटर, बॉइलिंग वाटर, ठीक है ना, गर्म पानी क्या कहते हैं, बॉइल्ड वाटर क्या है, कौन सा बॉइल्ड वाटर, कौन सा वाला, प्यूरीफाइड बॉइल्ड वाटर को हम क्या करते हैं, उसे मिक्स करते हैं इन क्लीन फ्लास्क। एग्जैक्टली हम क्या करते हैं, एक क्लीन फ्लास्क लेते हैं। इस फ्लास्क में हम लोग क्या करते हैं, 450 ग्राम क्या करते हैं, क्रिस्टल लैक्टोज को डालते हैं और उसमें क्या करते हैं, boiled purified water, 2 litre boiled purified water को हम क्या करते हैं, उसमें मिला देते हैं। उसके बाद हमें उसका एक मिक्सचर मिलता है और उसी हीट वाली कंडीशन में, गर्म अवस्था में ही, कंडीशन में इस मिक्सचर को फिल्टर पेपर से क्या करते हैं, फिल्ट्रेट करते हैं, ठीक है ना। तो उस फिल्टर पेपर से क्या करेंगे, इसे फिल्टर करेंगे और फिल्टर करने के बाद हमें क्या मिलेगा, फिल्टर करने के बाद हमें क्या मिलेगा, वहाँ पर फिल्ट्रेट मिलेगा।
फिल्ट्रेट मिलेगा, ठीक है ना। और जो हमको फिल्टर करने का जो फिल्ट्रेट मिला है उस फिल्ट्रेट में अगेन हम उसमें क्या मिलाते हैं, दो लीटर क्या मिलाते हैं, absolute alcohol. That is the most important part of purification of sugar of milk या stapf process की सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है, आपको याद रखना है, कंडीशन है कि जब भी हम purification of sugar of milk कर रहे हैं, stapf की प्रोसेस कर रहे हैं, तो उस प्रोसेस में कौन सा अल्कोहल यूज़ किया जाता है, एब्सोल्यूट अल्कोहल यूज़ किया जाता है। कौन सा अल्कोहल, एब्सोल्यूट अल्कोहल यूज़ करते हैं। तो दो लीटर एब्सोल्यूट अल्कोहल मिल, मिलाते हैं एंड पूरा जो मिक्सचर है जो जिसमें टू लीटर हमने क्या मिला दिया एब्सोल्यूट अल्कोहल, उसको ट्रांसफ़र करते हैं एक क्लीन फ्लास्क, एक क्लीन फ्लास्क में, और उसके बाद उसे टाइटली क्या करते हैं, टाइटली क्लोज कर देते हैं और तीन से चार दिन के लिए कोल्ड इन्वायरमेंट में रख देते हैं। तीन से चार दिन के लिए कोल्ड इन्वायरमेंट में रख देते हैं और तीन से चार दिन के बाद हम देखते हैं फ्लास्क के बॉटम में नीचे की ओर, फ्लास्क के बॉटम में नीचे की ओर एक थिन लेयर बन जाती है, ठीक है ना। क्या मिलती है हमें, एक थिन लेयर नीचे मिलती है, किसकी, क्रिस्टल लैक्टोज की। किसकी, क्रिस्टल लैक्टोज की हमें क्या मिलती है, थिन लेयर। फिर से एक बार डिस्कस, फिर से हम एक बार देखते हैं stapf process. Stapf process में हम देखते हैं कि एक फ्लास्क लेते हैं, उस फ्लास्क में क्या करते हैं, 450 ग्राम क्या लेते हैं, commercially formed crystal of lactose लेते हैं। उस फ्लास्क में हम क्या करेंगे, दो लीटर, टू लीटर्स क्या करेंगे, बॉइलिंग प्यूरिफाइड वाटर डालेंगे। बॉइलिंग मतलब उबला हुआ, उबलता हुआ प्यूरिफाइड वाटर डालेंगे और उससे क्या करेंगे, डिज़ोल्व करेंगे। डिज़ोल्व करने के बाद उस पूरे मिक्सचर को हीट की कंडीशन में या गर्म अवस्था में क्या करेंगे, उसे क्या करेंगे, एक फ़िल्टर पेपर से क्या करेंगे, फ़िल्टर करेंगे। फ़िल्टर करने का हमें क्या मिलेगा, फिल्ट्रेट मिलेगा। उस फिल्ट्रेट जो फिल्टर होने का जो लिक्विड मिला उसे क्या बोलेंगे, फिल्ट्रेट। जो फिल्टर लिक्विड है उस लिक्विड में हम क्या मिलाएंगे, दो लीटर क्या मिलाएंगे, एब्सोल्यूट अल्कोहल। मोस्ट इंपॉर्टेंटली याद रखना है, एब्सोल्यूट अल्कोहल मिलाएंगे। आपने अल्कोहल लिख दिया तो गलत हो जाएगा, आपको लिखना है एब्सोल्यूट अल्कोहल मिलाएंगे। और उसके बाद ये टोटल जो मिक्सचर है इसे हम क्या करेंगे, एक बड़ा फ्लास्क लेंगे और उसमें डाल देंगे और तीन से चार दिन के लिए कोल्ड इन्वायरमेंट में रख देंगे। फिर तीन से चार दिन का जब हम उसे देखते हैं तो फ्लास्क के बॉटम में एक पतली सी लेयर, एक थिन लेयर मिलती है हमको, किसकी, क्रिस्टल ऑफ लैक्टोज की, ठीक है ना। क्रिस्टल ऑफ लैक्टोज की क्या मिलेगी, पतली सी लेयर हमको मिलती है, जो हम फाइनली इसको आगे प्रोसेस में यूज़ करेंगे, मैं आपको बताता हूँ अभी। तो ये, ये स्टेप है किसकी, प्यूरिफिकेशन की या stapf process की, ये प्रोसीजर है, ठीक है ना।
जो फ्लास्क में नीचे की ओर जो हमको एक थिन लेयर मिली थी किसकी, क्रिस्टल ऑफ लैक्टोज की, ठीक है ना, उसे हम क्या बोलेंगे, क्रिस्टलाइज्ड मास। क्या बोलेंगे उसे हम एग्जैक्टली, क्रिस्टलाइज्ड मास। उसे हम क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं और कलेक्ट करने के बाद फिर अगेन उसे वॉश करते हैं, काय से, प्यूरीफाइड वाटर से। काय से वॉश करते हैं, प्यूरीफाइड वाटर से। और उसमें हम कुछ मात्रा में क्या है, कुछ परसेंट में या कुछ अमाउंट में क्या मिलाते हैं, अल्कोहल मिलाते हैं और देन ड्राई करते हैं क्या, pressing between filter paper. Filter paper के, फिल्टर पेपर है, हमने क्या रख दी उसमें, जो क्रिस्टल हैं किसके, लैक्टोज के, वो रख दिए और उसे क्या करेंगे, पेपर से ऐसा प्रेशर देकर क्या करेंगे, उसमें को ड्राई करेंगे या उसमें जो प्रेजेंट अल्कोहल है उसे क्या कराएंगे, एब्जॉर्ब करवाएंगे, ठीक है ना। और उसके बाद हम उसे क्या कर देंगे, फाइनली यूज़ करने के लिए एक कंटेनर में बंद करके रख देंगे, ठीक है ना। तो स्टेप्स की जो प्रोसेस है वो यहाँ कंप्लीट होती है। एक बार रिवाइज करते हैं। 450 एम एल हमने, सॉरी 450 ग्राम क्या लिया, जो commercially formed crystal of lactose लिया, उसको एक फ्लास्क में डाला, उसमें बॉइल्ड प्यूरीफाइड वाटर डाला दो लीटर, उसका उसे मिक्सचर बनाया, उस मिक्सचर को हमने क्या किया, फ़िल्टर किया। फ़िल्टर करने का उसमें हमने क्या मिलाया, दो लीटर एब्सोल्यूट अल्कोहल मिलाया। उसके बाद हमने क्या कर दिया, उसे एक बड़े फ्लास्क में डालकर तीन से चार दिन के लिए रख दिया। तीन से चार दिन के बाद देखते हैं तो उसके बॉटम में, फ्लास्क के बॉटम में हमें क्रिस्टल का, क्रिस्टल ऑफ लैक्टोज मिलते हैं, ठीक है। एक पतली सी उसकी लेयर मिलती है, जो पतली सी लेयर हमको मिली है बॉटम में क्रिस्टल ऑफ लैक्टोज, लैक्टोज की, हम उसे क्या बोलते हैं, क्रिस्टलाइज्ड मास बोलते हैं। इस क्रिस्टलाइज्ड मास को अगेन अगेन प्यूरीफाइड वाटर से वॉश करते हैं। वॉश करने का उसमें हम अल्कोहल मिलाते हैं और उसके बाद फिल्टर पे, पेपर में उसे क्या करते हैं, उसे ड्राई करते हैं। फिल्टर पेपर की का यूज़ करके उसे हम लोग क्या करते हैं, ड्राई करते हैं। और ड्राई करने के बाद जो फाइनली हमको मिलता है क्रिस्टल ऑफ लैक्टोज़, उसे यूज़ करने के लिए कंटेनर में पैक करके रख देते हैं। तो ये फाइनल स्टेप्स हैं, कंप्लीट स्टेप्स हैं किसके, purification of sugar of milk के, ठीक है ना। आगे हम देखते हैं impurities of sugar of milk. Sugar of milk में हमें कौन कौन सी इम्प्योरिटीज़ मिल सकती है, आपको नाम पता होना चाहिए कि जो कमर्शियली फॉर्म जो Sugar of Milk है या लैक्टोज है, उसमें कौन कौन सी हमें इम्प्योरिटीज़ मिल सकती है। स्टार्च हमको मिल सकता है, Cane sugar हमको मिल सकता है, एसिड मिल सकता है, एलम मिल सकता है, फॉस्फेट मिल सकता है, क्लोराइड मिल सकता है एंड कॉपर मिल सकता है। Starch, cane sugar, acid, alum, phosphate, chloride and copper, ये सब इम्प्योरिटीज हमको क्या है उसमें मिल सकती हैं, ठीक है ना। ये भी अपने आप में एक शॉर्ट नोट्स का क्वेश्चन है कि impurities of sugar of milk, तो ये आपको लिखना है। टू मार्क्स में आ सकता है, शॉर्ट नोट्स में आ सकता है और गवर्नमेंट जॉब में भी आ सकते हैं इसमें से question. Uses of sugar of milk, ये भी अपने आप में इंडिविजुअल एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में। Uses of sugar of milk, sugar of milk का यूज़ कहाँ कहाँ होता है? Sugar of Milk का यूज़ होता है preparation of biochemic medicine. Homoeopathy में कुछ बायोकेमिक मेडिसिन्स भी होती हैं, आगे जाके मैं बताऊंगा आपको कि बायोकेमिक मेडिसिन्स क्या होती हैं। तो बायोकेमिक मेडिसिन्स को बनाने के लिए Sugar of Milk का यूज़ होता है। दूसरा है मदर पाउडर, मदर पाउडर को बनाने के लिए भी, प्रिपेयर करने के लिए भी Sugar of Milk का यूज़ होता है। Potentised medicine in decimal scale, ये बताऊंगा अभी आगे जाके आपको। एक homeopathic medicine को जब हम पोटेंटाइज करते हैं तो उसमें डिफरेंट टाइप के स्केल का यूज़ करते हैं। उसमें से एक स्केल होता है डेसिमल स्केल होता है। उस डेसिमल स्केल में जब हम मेडिसिन को पोटेंटाइज करते हैं, ठीक है ना, तो उस कंडीशन में हम किसको यूज़ करते हैं, Sugar of Milk को यूज़ करते हैं। या डेसिमल स्केल में जो मेडिसिन पोटेंटाइज कर रहे हैं तो उस मेडिसिन में हम जो व्हीकल यूज़ करने वाले हैं वो व्हीकल कौन सा है, Sugar of Milk होता है, ठीक है ना। अगला है ऐसी ड्रग जो अल्कोहल और वाटर में इनसॉल्युबल, ऐसी ड्रग्स जो अल्कोहल और वाटर में इनसॉल्युबल होती हैं, उन ड्रग को प्रिपेयर करने के लिए, उन ड्रग को पोटेंटाइज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, Sugar of Milk का यूज़ करते हैं। डिस्पेंसिंग ऑफ मेडिसिन, मेडिसिन को डिस्पेंस करने के लिए, पेशेंट को देने के लिए, मेडिसिन पेशेंट को देने के लिए, डिस्पेंस करने के लिए अकॉर्डिंग टू homeopathic डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन, प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करना है, मतलब डिस्पेंस करना है, पेशेंट को देना है, तो उसमें भी हम क्या करते हैं, डिस्पेंसिंग में भी इसका यूज़ करते हैं। डाइट के रूप में भी यूज़ करते हैं, मैंने आपको बताया था, ठीक है ना, कि कोई सिक बेबी है जो उसमें फैट टॉलरेट नहीं कर पा रहा है, फैट को डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है, उस कंडीशन में हम लोग उसे as a diet sugar of milk दे सकते हैं, ठीक है ना। एंड आगे बात करेंगे यूज़ एज अ प्लेसिबो, मैंने आपको बता चुका हूँ प्लेसिबो क्या होता है। एक पेशेंट है जो मेरे पास आया हुआ है, उसकी मैं केस टेकिंग करता हूँ, मुझे लगता है कि उसे कोई भी मेडिसिन देने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन मुझे साइकोलॉजिकली इम्प्रूव करने के लिए, पॉजिटिव थॉट्स लाने के लिए कुछ ना कुछ मुझे देना पड़ेगा। तब मैं क्या करूँगा, उसे Sugar of Milk दे दूंगा। Sugar of Milk क्या है, एक व्हीकल है। व्हीकल में क्या होता है, कोई भी मेडिसिनल सब्सटेंस, मेडिसिनल पावर नहीं होता। मैंने आपको बताया था कि जितने भी व्हीकल्स है उसमें मेडिसिनल पावर नहीं होता। तो Sugar of Milk क्या एक व्हीकल है, तो हम इसे क्या करेंगे, इसमें कोई मेडिसिनल पावर नहीं होगा। जब मैं उसे क्या दे दूंगा, इस Sugar of Milk को एज अ मेडिसिन फॉर्म में दे दूंगा। जब वो उसे लेगा तो उसकी बॉडी में कोई भी मेडिसिन नहीं जाएगी, क्योंकि उस व्हीकल में, उस Sugar of Milk में कोई भी मेडिसिनल पावर नहीं था। तो एज अ जब हम Sugar of Milk को या व्हीकल को एज अ मेडिसिन यूज़ करते हैं तो हम उसे क्या बोलते हैं, प्लेसिबो बोलते हैं। मैं आपको बता चुका हूँ इसके पहले भी। And use used in industries silvering mirror, for silvering mirror, ठीक है ना। सिल्वरिंग मिरर में कि इस प्रोसेस में इंडस्ट्रीज़ में क्या करते हैं, Sugar of Milk का यूज़ किया जाता है। तो ये Sugar of Milk के यूजेस हैं। Biochemic medicine, mother powder, potentization करना है किसका, डेसिमल स्केल में, अल्कोहल वाटर में इंसॉल्युबल ड्रग को बनाने के लिए, डिस्पेंसिंग में, डाइट में, प्लेसिबो में एंड इंडस्ट्रीज़ में करते हैं। वो भी कौन सी इंडस्ट्रीज़ में, सिल्वरिंग मिरर के जब प्रोसेस होती है उसमें इसका यूज़ किया जाता है।